नमस्कार, गुड मॉर्निंग। Prakhar GS के इस वीडियो सेशन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग 25 जून से 1 July तक के Current Affairs की चर्चा करेंगे। ये महत्वपूर्ण Current Affairs आपके आगामी होने वाले परीक्षाओं के लिए लाभदायक साबित हो सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में निम्न में से कहाँ जी ट्वेंटी के अंतर्गत एल ट्वेंटी की बैठक आयोजित की गई? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहार की राजधानी पटना में। बिहार की राजधानी पटना में जी ट्वेंटी के अंतर्गत एल ट्वेंटी यानी कि लेबर ट्वेंटी की बैठक आयोजित की गई। पटना में ज्ञान भवन में, पटना के ज्ञान भवन में यह बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में 28 देशों के 173 प्रतिनिधि शामिल हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी को मिलने वाला सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ the नील किस देश का नागरिक सम्मान है? तो यह सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह मिस्र का नागरिक सम्मान है, ऑर्डर ऑफ the नील। मिस्र या मानवता की अमूल्य सेवा के लिए दिया जाने वाला यह नागरिक सम्मान है जो किसी राष्ट्राध्यक्ष को दिया जाता है। हाल ही में मिस्र के दौरा पर गए भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ऑर्डर ऑफ the नील से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने अपने 75 गांवों के नाम बदलकर स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर रखने का फैसला किया है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number D, Tripura. Tripura ने अपने 75 गांवों के नाम बदलकर स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर रखने का फैसला किया गया है, किया है। यह आज़ादी के अमृत महोत्सव, जो भारत आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, उसी के अंतर्गत त्रिपुरा ने अपने 75 गांवों के नाम बदलकर स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर रखने का फैसला किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टाइम हायर एजुकेशन द्वारा जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में भारत का कौन सा संस्थान शीर्ष पर रहा है? तो सही उत्तर है IISc Bengaluru. IISc Bengaluru Time Higher Education द्वारा जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 में सर्वश्रेष्ठ संस्था बना है। एशिया में इस आईआईएससी का 48वां स्थान है। एशिया में इस आईआईएससी का 48वां स्थान है। शीर्ष दो, दो सौ में भारत के 18 यूनिवर्सिटी शामिल हैं। इस टाइम हायर एजुकेशन द्वारा जारी एशिया यूनिवर्सिटी रैंक के, रैंकिंग के शीर्ष 200 संस्थानों में भारत के 18 यूनिवर्सिटी शामिल हैं, जिनमें से 48वां स्थान मिला है आईआईएससी बेंगलुरु को। यह सर्वश्रेष्ठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार ने पशु टीकों और चिकित्सा दवाओं को एनओसी जारी करने के लिए निम्नलिखित में से किस पोर्टल को लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Nandi portal. सरकार ने पशु टीकों और चिकित्सा दवाओं को एनओसी जारी करने के लिए नंदी नामक पोर्टल को लॉन्च किया है।
हाल ही में मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने नंदी पोर्टल का अनावरण किया। यह नंदी जो है भगवान शिव के वाहन का नाम है, शिव के वाहन का नाम है नंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यारिकोस मित्सोतासिक, क्यारिकोस मित्सोतासिक निम्न में से किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये ग्रीस के नए प्रधानमंत्री बने हैं। ये इनका दूसरा कार्यकाल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीआई टैग प्राप्त चावल जोहा चावल का संबंध किस राज्य से है? जीआई टैग प्राप्त चावल चावल जोहा चावल का संबंध किस राज्य से है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जोहा चावल का संबंध असम से है। जोहा जोहा चावल को हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है। यह जो चावल है छोटे दाने वाला शीतकालीन चावल है। यह अपनी विशेष सुगंध और स्वाद के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठवां वैश्विक फार्मास्यूटिकल गुणवत्ता शिखर सम्मेलन 2023 निम्न में से कहाँ संपन्न हुआ? तो सही उत्तर मुंबई में। आठवां वैश्विक फार्मास्यूटिकल गुणवत्ता शिखर सम्मेलन 2023 मुंबई में संपन्न हुआ। इसका थीम है रोगी केंद्रितता, निर्माण और गुणवत्ता का नया प्रतिमान। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मंडाविया इसमें शामिल हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में भारत का स्थान क्या रहा है? जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में भारत का स्थान रहा है एक सौ सत्ताईसवां, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यह जो जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 जारी हुआ है, यह जेंडर गैप रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। जेंडर गैप रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें भारत का स्थान है एक सौ सत्ताईसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश ने डिजिटल खाना बदोश रणनीति शुरू की है? निम्न में से किस देश ने डिजिटल खाना बदोश रणनीति शुरू की है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number C, Canada. Canada ने डिजिटल खाना बदोश रणनीति शुरू की है। कनाडा ने कुशल श्रमिकों की कमी दूर करने के लिए दुनिया भर के कुशल प्रतिभाशाली श्रमिकों को आकर्षित करने के लिए यह डिजिटल खाना बदोश रणनीति शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023 में भारत की स्थिति क्या रही है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number C, option number D, Bharat का स्थान सिक्सटी सेवेंथ। यह जो ऊर्जा संक्रमण सूचकांक है, यह ऊर्जा संक्रमण सूचकांक विश्व आर्थिक मंच जारी करता है। ऊर्जा संक्रमण सूचकांक विश्व आर्थिक मंच जारी करता है। इसके अनुसार भारत का स्थान है सिक्सटी सेवन और विश्व में पहला स्थान मिला है स्वीडन को। विश्व ऊर्जा संक्रमण सूचकांक में पहला स्थान है स्वीडन। स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम। स्वीडन, स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम। विश्व आर्थिक मंच के अभी वर्तमान में अध्यक्ष हैं बोर्गे बोर्गे ब्रोंडे बोर्गे ब्रोंडे। और विश्व आर्थिक मंच का जो मुख्यालय है यह स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड में विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमरोहा ढोलक अमरोहा ढोलक जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है यह किस राज्य से संबंधित है? तो अमरोहा ढोलक जिसे हाल में जीआई टैग मिला है यह उत्तर प्रदेश से संबंधित है। हाल ही में उत्तर प्रदेश के सात हस्तशिल्प उत्पादों को जीआई टैग दिया गया। सात हस्तशिल्प उत्पादों को उत्तर प्रदेश के सात हस्तशिल्प उत्पादों को जीआई टैग दिया गया। इसमें शामिल है अमरोहा ढोलक, कालपी हस्तनिर्मित कागज, बागपत होम फर्निशिंग, बाराबांकी हस्तकरघा उत्पाद, महोबा गौड़ा पत्थर हस्तशिल्प, मैनपुरी तारकशी और Sambhal horn craft. Next question है, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किस देश ने यूएनडब्ल्यूटीओ के साथ साझेदारी समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए यूएनडब्ल्यूटीओ ने भारत के साथ समझौता किया है। गोवा में जो हाल ही में जी ट्वेंटी पर्यटन मंत्रियों की बैठक चल रही थी, उसी बैठक में इस पर हस्ताक्षर हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्टर 6000, विक्टर 6000 जो टाइटन सब सबमर्सिबल के बचाव अभियान में शामिल था, किस देश में विकसित किया गया था? तो सही उत्तर होगा इसका फ्रांस। विक्टर 6000 जो टाइटन सबमर्सिबल के बचाव अभियान में शामिल था, यह फ्रांस में विकसित किया गया था। यह जो विक्टर 6000 है, यह फ्रांसीसी रोबोट है जो टाइटन सबमर्सिबल के बचाव अभियान में शामिल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संस्था ने डिजिटल संचार के दायरे में एक नियामक सैंडबॉक्स लागू करने के लिए एक परामर्श पत्र जारी किया है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number A, TRAI. TRAI ने डिजिटल संचार के दायरे में एक नियामक सैंडबॉक्स लागू करने के लिए परामर्श पत्र जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पुरातत्वविदों ने किस देश में 4000 साल पुराने अभ्यारण्य का पता लगाया है? तो सही उत्तर है option number D, Netherland. Netherland में पुरातत्वविदों ने 4000 साल पुराने अभ्यारण्य का पता लगाया है, जिसका संबंध एस्टोनिया से माना जाता है। नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम है। नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम है। यह जो नीदरलैंड है, नीदरलैंड बेनेलेक्स, बेनेलेक्स देशों में शामिल है। बेनेलेक्स देश में तीन देश शामिल हैं। बेनेलेक्स में तीन देश शामिल हैं, बेल्जियम, बेल्जियम, नीदरलैंड, नीदरलैंड और लग्जमबर्ग। बेनेलेक्स में तीन देश शामिल हैं, बेल्जियम, नीदरलैंड और लग्जमबर्ग। इन तीनों देशों को मिलाकर बेनेलेक्स देश कहा जाता है और बेनेलेक्स आर्थिक एक, बेनेलेक्स एक आर्थिक संगठन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रहा हेलियोपोलिस मेमोरियल किस देश में है? हेलियोपोलिस मेमोरियल जो हाल ही में समाचार पत्रों में था, यह किस देश में स्थित है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मिस्र में। मिस्र में हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री मोदी की मिस्र यात्रा के दौरान वे हेलियोपोलिस मेमोरियल में सैनिकों को श्रद्धांजलि देने पहुंचे थे। यह जो श्रद्धांजलि है, प्रथम विश्व युद्ध में 4000 भारतीय सैनिकों की स्मृति का सम्मान करने के लिए मोदी जी हेलियोपोलिस मेमोरियल में गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खनिज सुरक्षा साझेदारी एमएसपी का नेतृत्वकर्ता निम्न में से कौन सा देश है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अमेरिका। खनिज सुरक्षा साझेदारी एमएसपी का नेतृत्वकर्ता अमेरिका है। हाल ही में भारत और यूरोपीय संघ इसके नए सदस्य बने हैं। खनिज सुरक्षा साझेदारी के नए सदस्य बने हैं भारत और यूरोपीय संघ, ईयू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं स्वामीनाथन जानकी रमन। आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं स्वामीनाथन जानकी रमन। ये महेश जैन का स्थान लेंगे, महेश जैन का स्थान लेंगे। आरबीआई, आरबीआई में एक गवर्नर होते हैं और चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक, वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में भारत का स्थान कितना है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चालीसवां स्थान। International Institute for Management Development IMD द्वारा यह जारी होता है वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक। इसमें भारत का स्थान चालीसवां है। यह पिछले साल के मुकाबले तीन स्थान नीचे गिरा है। पहला स्थान है डेनमार्क का, पहला स्थान है डेनमार्क का। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक यह वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता रिपोर्ट से अलग होता है। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता रिपोर्ट जो होता है वो विश्व आर्थिक मंच जारी करता है, जबकि वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक International Institute for Management Development जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा शब्द मीरा पैबी का संबंध किस राज्य से है? तो सही उत्तर हो जाएगा मणिपुर। मीरा पैबी का संबंध मणिपुर राज्य से है। यह मीरा पैबी जिसका अर्थ होता है मशाल लेकर चलने वाली महिलाएं। हाल ही में भारत के गृह मंत्री अमित शाह अपने मणिपुर दौर मणिपुर दौरा के दौरान इन मीरा पैबी से मिले थे। मीरा पैबी है जिसका गठन हुआ था 1977 में। 1977 में यह एक महिला सामाजिक आंदोलन का नाम मीरा पैबी है। इसमें इम्फाल की मोइती समुदाय की महिलाएं शामिल होती है। इम्फाल की मोइती समुदाय की महिलाएं इस मीरा पैबी संगठन में शामिल होती है। शुरुआत में यह जो संगठन है शराब और नशीली दवाओं शराब और नशीली दवाओं के खिलाफ संघर्ष करता था। अब आजकल यह मानवाधिकारों के उल्लंघन के खिलाफ आवाज़ उठाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संगठन ने सॉलिडेरिटी एक्सरसाइज नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया है? सॉलिडेरिटी एक्सरसाइज, और यह आयोजित किया है आसियान ने। आसियान दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का संगठन है जिसका मुख्यालय जकार्ता है। इसमें 10 सदस्य शामिल होते हैं और इसने आसियान ने सॉलिडेरिटी एक्सरसाइज संयुक्त सैन्य अभ्यास आयोजित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट कहाँ शुरू की गई है? तो भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट शुरू की गई है चेन्नई में। भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट शुरू की गई है चेन्नई में। यह हवाई निगरानी के लिए चेन्नई पुलिस द्वारा शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसवां क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 के अनुसार किस भारतीय संस्थान ने सर्वश्रेष्ठ रैंक प्राप्त किया है? तो सही उत्तर हो जाएगा आईआईटी बॉम्बे। बीसवां क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 के अनुसार आईआईटी आईआईटी बॉम्बे ने भारत में सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग प्राप्त किया है। आईआईटी बॉम्बे का जो स्थान है एक सौ उनचासवां स्थान रहा है। आईआईटी बॉम्बे का स्थान एक सौ उनचासवां स्थान रहा है। पहला स्थान रहा है मेसा Massachusetts Institute of Technology MIT. MIT का स्थान पहला रहा है क्यूआर वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका ने प्रयोगशाला में विकसित मांस के उत्पादन और बिक्री को मंजूरी देने वाला दूसरा देश बना है, तो पहला देश कौन था? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सिंगापुर। संयुक्त राज्य अमेरिका ने प्रयोगशाला में विकसित मांस के उत्पादन और बिक्री को मंजूरी दी है। ऐसा मंजूरी देने वाला अमेरिका दूसरा देश बना है, पहला देश सिंगापुर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन किस राज्य में प्रस्तावित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हरियाणा में। भारत की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन हरियाणा में प्रस्तावित है। यह हरियाणा के जिंद सोनीपत मार्ग, हरियाणा के जिंद सोनीपत जिंद सोनीपत मार्ग पर चलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट 2023 में किस भारतीय शहर ने सर्वश्रेष्ठ रैंकिंग हासिल की है? तो सही उत्तर हो जाएगा बेंगलुरु ने। पहला स्थान मिला है सिलिकॉन वैली को और बेंगलुरु को मिला है बीसवां स्थान। दिल्ली को दिल्ली को मिला है दिल्ली को मिला है चौबीसवां स्थान, जबकि मुंबई को मिला है इकतीसवां स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश को हराकर आठवीं बार एशियाई कबड्डी प्रतियोगिता जीता है? तो सही उत्तर हो जाएगा ईरान को। भारत ने हाल ही में ईरान को हराकर आठवीं बार एशियाई कबड्डी प्रतियोगिता जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई ने किस सहकारी बैंक को गैर बैंकिंग संस्थान का लाइसेंस दिया है? तो सही उत्तर होगा महालक्ष्मी सहकारी बैंक। हाल ही में आरबीआई ने महालक्ष्मी सहकारी बैंक को गैर बैंकिंग संस्थान का लाइसेंस दिया है। यह जो महालक्ष्मी सरकारी बैंक है, यह कर्नाटक के धारवाड़ क्षेत्र में कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने भारतीय वायुसेना के हल्के लड़ाकू विमान के उत्पादन के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो सही उत्तर हो जाएगा जीई एरोस्पेस। हाल ही में भारतीय प्रधानमंत्री की अमेरिका यात्रा के दौरान M K two Tejas M K M K two Tejas के जेट इंजन के संयुक्त उत्पादन के लिए एक समझौता हुआ है जेई एरोस्पेस से। धन्यवाद।